अमिद शाह इस वक्त पहुचे हुए है और अपनी बात रख रहे हैं लोग जो देर से आयो बैठ जाओ वहीं पर बैठ जाए प्लीज पत्रकार भी बैठ जाए भई या तो कौने में चले जाओ अरे आपको कह रहा हूं मैं बैठ जाओ या तो कौने में चले जाओ मंच पर उपस्तित भारत सरकार के मंत्री श्रीमान अर्जुन्डाम मेगवाल जी रजक्षेत्र के अध्यक्स श्रीमान रजनिकान महेश्वरी जी यहाँ पर उपस्तित हमारे सारे विदायक के प्रत्यासी गण श्री लक्षमिनान चौत्री जी खड़े हो जाईए भई ताली बजाओ लक्षमिनान जी के लिए श्री पूरण प्रकास जी बल्देव के विदायक है गोवर्धन के प्रत्यासी आगे राउंड है वहीं पर है श्रीकान जी भी मेरे साथ अभी राउंड में धेव राउंड में गए है श्रीकान जी भी आगए है और आज यहाँ विशेश जो व्रूंदान मतुरा से संतगण उपस्तित है इनके स्रीचानों में मैं प्रणाम करता हूँ और आज इस छोटी सी परन्तु महतोपुन बैठक में आए हुए मतुरा वुंदावन के प्यारे भाईयो बेहनों आप सभी को मेरा प्रणाम मित्रो आज मैं यहाँ पर आया हूँ 2022 के यूपी इलेक्षन के 2022 के यूपी इलेक्षन के हमारे सभी प्रत्यासियों को जिताने की अपिल करने आया हूँ क्यूंकि कोरोना के कारण चुनाव आयग ने छोटी सी मिटिंगे करने की आचार सहीता बनाई है भारतिय जनता पार्टी भी आचार सहीता का सन्मान करती है और हम सभी ने तय किया है कि इस प्रकार के समवाद के माध्यम से और सम्वाद को मिडिया के माध्यम से घरगर पहुचा कर इस बार चुनाओ प्रचार किया है मित्रो आद मैं जब मतुरा में आया हूँ ए मतुरा गुरुंदावन गोवर्धन न केवल उत्तर प्रदेश देश भर के लोगों का स्रद्धा कैंद्र है क्योंकि यही क्षेत्र है जहाँ पर भगवान स्रीकृष्ण ने स्रीकृष्ण बनने की प्रक्रिया की सुरुवाद करे काना को स्रीकृष्ण बनाने वाला क्षेत्र यही कहीं पर भी जाते हैं अगर मालूम पढ़ जाएगा आप देश में कहीं पर भी जाईए मालوم पढ़ जाएगा बुरुंदावन से आये हैं तो तूरंग बोलेंगे रादे रादे तूरंग बोलेंगे और accounting देस्ट दुनिया भर चैंदर समर्पन भाव के लिए रादाजी का जो क्रुष्ण के प्रति समर्पन था जो भक्ति थी उसके लिए क्रुष्ण के आगे भी आज हम राध्या का नाम देते हैं राधे क्रिष्ण बोलते हैं और यही भूमी यही भूमी पर धेर सारे अत्याचारों को करने वाले कंस का वद भी हुआ तीन महिने से लेकर चौदा साल की आयू तक जितने भी असूरों को भेजा प्रभू ने इसका संधार भी इस भूमी पर किया और धर्म की स्थापना करने का काम किया थे मदूरा की दिव्यता भव्यता लोटाना उसकी अध्यात्मिक उंचाई को जरा भी कम करे बगैर उसको आधूनिक से आधूनिक तिर्थिस्थान बनाना यह भार्दिय जलता पाटी का लग्षा और इस दिशा में पांच साल में धेर सारे काम हुए धेर सारे कदम उठा गए और मगर मैं इस पर जड़ा बात में भी आने बात में आऊंगा सबसे पहले कारेकर्ण के माध्यम से व्रज ख्षेत्र की समग्र जनता को मैं दो हाथ जोड़कर धन्यवाद करना चाहता हूँ क्यूंकि चाहे चुनाव 14 का हो 17 का हो 22 का हो व्रज के डिप में जब खुलते हैं सिर्फ कमल ही कमल दिखाई रहा मैं तिनों चुनाव में बार्दिय जनता पार्टी के साथ यहां जुड़ा रहा हूँ 2013 में मैं यहां प्रभारी बनकर आया था 14 में चुनाववा उत्तर प्रदेश ने मन खोलकर भोले संकर की तरह मोदी जी की जोली वाटों से बर्दी और फून बहुमत की सरकार्व 2017 में आया हमने कहा कि मोदी जी को बिठाने से कुछ नहीं होता जहां पर जहां तक उत्तर प्रदेश में व्योस्ता नहीं बदलती है उत्तर प्रदेश का विकास नहीं हो सकता आपने मोदी जी कि आप पिल बिल्गा संमान करते हुए टीन सो से जादा सीटे देकर भारतिय जनता पार्टी के पून पर और पीर से 2019 में भारतिय जनता पार्टी के करते आए उस वक्वी में अध्यक्सा आपने किसी की सुने बगर हमेशा की तरह आसिरवाद भारती जनता पार्टी को इसलिए मैं व्रज छेत्र की जनता को कहने आया हूँ इसाड़े साथ साल में देश और उत्तरप्रदेश में जो परिवर्तन हुआ है इसका अगर सीधा यस किसी को देना है तो मैं बे जिछत उत्तरप्रदेश की महान जनता को देकर उसका धन्यवाद करें और इस बार यूपी का जो चुनाव है मैं आप सभी को कहना चाहता हूँ भाईयो बेनो यू आओ यू पी के चुनाव को विधायक का चुनाव मत समझे किसी को मंत्री मुख्य मंत्री बनने का चुनाव मत समझे उत्तरप्रदेश का चुनाव आने वाले देश में भाग्य का भारत के भाग्य का नेने करने वाला चुनाव क्योंकि देश के सबसे बड़ा सुभा है 22 करोर से ज्यादा मतनाता अगर विक्सित नहीं होता है प्रदेश तो देश का विकास उपी छड़ा रहे और अब तो हमारे यहां कहते हैं नहीं हाल में भोजन करने बैठो और मा परोस्तने वाली हो तो कोई दिक्कत आती है वे खाने में आती है बताओ अब यूपी का विकास करना है आपने वोट भी दिये और मोधी जी भी उत्तरप्रदेश से जीत कर देश के प्रदान मंत्री बन मित्रों उत्तरप्रदेश का चुनाव आने वाले पांच साल के लिए उत्तरप्रदेश की पार्टी के हाथ में किस विचार जारा के हाथ में जाएगा इसका चुनाव भारतिया जंटा पार्टी की सरकार देखने के पहले उत्तरप्रदेश ने लंबे काल खंड तक सपा बस सरकारे देखी सपा आती थी सियए जाति का काम किसीने खूचा ही नहीं यह तो नरेंद्र मोदी जी के प्रधान मंत्री बनने के के बाद योदी आदित्यनाग के मुख्यमंत्री बनने के बाद सब का साथ सब का विश्वास और सब का विकास विकास का सूत्रा और यह जो सरकार है भरतिय जनता पार्टी की यह सरकार जो परिवारवाद और तुरुष्ट्री करण के आधार पर राज करने वारी पाटियों को दरकिनार करने आप मुझे बताइए रातमीती के अंदर जातिवाद और परिवारवाद होना चाहिए क्या होना चाहिए रातमीती के अंदर अपनी वाट बेंक का तुरुष्ट्री करन करने के लिए सारे समाज को दरकिनार करकर आगे बढ़ना ठीक है क्या मित्रोय सरकारे चली जातिवाद परिवारवाद के लिए चली तुरुष्टी करन के आधार पर चली और भ्रष्टाचार का यहां चारो और भोल बाला था मैं आपको पूछना चाता हूँ साड़े साथ साल से मोदी जी की सरकार है यह राहूल बाबा भी भ्रष्टाचार का आरोप नहीं लगा सकती लगा सकते हैं क्या लगा सकते हैं क्या पांक साल हो गई योगी सरकार को अकिलेश बाबु नौटो की धेर निकलते हैं आपके लोगों एक आजरे भारतिया जनता पार्टी बोष्टाचार का कोयी आरोप नहीं हमने पार दर्सी सरकार करेने का काम किया है हमने लोगों का जो पैसा ठार उसको अंपनी घर में पहुचाने का काम किया है। मित्रो उत्रप्रदेश को हम सब जानते हैं। मगर तनिक मैं पांच साल पहले ले जाना चाहता हूँ। समाजवादी की पार्टी की सरकार्ट गुंडा रात था या नहीं था बता हुए। जड़ा छोड से बोलो था या नहीं था। बाहु बली प सब्सक्राइटी की सरकार आई जो बाहु बली से पहले पुलीस डरती थी वह पुलीस से डरकर गले में पट्टी लगाकर सरंडर कर रहे हैं। और जब इन पर गाज गिरती है। अखिलियस जी के पेट में दर्ग हुए। कहीं आजम खान। कहीं मुकतार अंसारी है। नजाने कितने कितने फेल फेला कर गए तो आजम खान को पकड़ा तो C.A.R.P.C. की सारी की सारी धाराये कम पड़ गई इतने केस आजम खान पल्लत गए परमित्रों मैं आपको ये कहने आएगू सिर्फ दो हचार करोड की भूमी सरकारी संपती ये मापियाओने जो कब्ज की थी उसको खाली कराने का काम भारतिय जनता पार्टी की सरकार ने किया है मोदी जी के नेत्रुत में योगी आदितेनात मित्रों यहां पर कानून का सासन करने लगाने का काम भारतिय जनता पार्टी की सरकार ने और अखिलेश बाबू आप कानून और व्योस्ता का सवाल मैं आपको कहना चाता हूँ मादेहन मायावत्य जी मैं आपको कहना चाता हूं कल मेरी बात का सारवजनिक जवाब दिजिए अखिलेश बाबू के सासन से भारतिय जन्ता पार्टी के सासन में डकेती में 70 प्रतिसत कमी हुई है कितनी हुई है भाई लूट में 72 प्रतिसत की कमी हुई कितनी हुई है हत्या में 29 प्रतिसत की कमी हुई कितने प्रतिसत की और अफरहन के अंदर 35% की कमी ये भारती जन्ता पार्टी के सासन में और अगर आप इसका जवाब देना चाहते हैं तो जरूर दे दो मुझे जवाब देने की जरूरत नहीं है हमारा युवा मोर्चा का कोई कारे करता अगर आखको आंखडे दिखा जाएगा यह जो दावे करते हैं मैं पूछना चाहता हूं कि आपके सासन के अंदर सुसासन क्यूं नहीं यहां कानूं का राज क्यूं नहीं आए और मित्रो उत्तर प्रदेश की आर्थिक व्यवस्था खस्ता हाल लाले पड़ गए चे तंख्वा करने के आज पांची साल में उत्तर प्रदेश भारत की दूसरी सबसे बड़ी व्यवस्था है एक बार और आशिर्वात कर देदो रादे रादे करकर अगले पांच साल में नंबर एक अर्थ व्यवस्था बनाने का काम भार दिये करकर अब गए अगरों यहां बहुत सारी माता है बेहने भी बैठी है अब तो बोटल का जमन आ गाया है परन्तु पहले मटकी लेने जाते थे तो मटकी को ठीक से टकॉरा लगाते थे या नहीं लगाते थे जड़ा जोर से बोलो भई लगाते दिया नहीं लगाते तो ये स्वार उपई है कि मट्की को टकोरा लगा लगा कर लेते हैं पांस साल तक जिनको यूपी देना है इस पर तो एक बार टकोरा लगा देना और अगर टकोरा लगाओगे तो जवाब नरे नरमोदी के नेत्रुतों की भारतिय जन्ता पार्टी पर ही आएगा मित्रो कबीर सामने बहुत खूब का है कबीर लोहा एक है घड़ने में है फिर ताही का बक्तर बने ताही की समसेज़ लोहाई होता है गड़ने में परिवर्तन है यही उत्तर प्रेश था यही पुलीस थी मगर सासन किसके हाथ में है इसका परिवर्तन है और श्रिकान सर्मा यहां बैठा है, श्रिकान को मैंने मेरे साथ कार्याले में काम करते हुए देखा है, इतने युवा कार्यकरता को इतने बड़े राज्य का हमने उर्जा मंत्री बना दिया, जिले जिले में, मुझे बताओ वहिया, जिले जिले में बिजली की स्तिती में सुधार हुआ है या नहीं हुआ है, सेहरों में 24 गंटा बिजली आती है या नहीं आती है, गाउं में 20-23 गंटा बिजली आती है या नहीं आती है, तो कबीर साब यही कहते हैं कि लोहों से ढाल भी बन सकती है सम्सीर भी बन सकती है सासन अगर अखिलेश के हाथ में है तो गुंडों का राज होगा सासन अगर भाजपा के हाथ में है तो विकास का रास्ता प्रसस्त हो जा है मित्रों हमने गुंडाराज से मुक्त किया है आतंकवाज से मुक्त किया है दंगों से मुक्त करने का काम ये भारतिय जनता पार्टी की सरकार ने किया है मित्रों यहां पर धेर सारे काम यहाँ पर किये गए हैं मैं बहुत बीटेल में तो नहीं जाना चाहता हूँ कुछ जरूर बताऊंगा भगवान परशुराम के नाम पर यहाँ प्रदेश में परशुराम पार का निर्माण हम कर रहे हैं यहाँ पर भुंदावन के अंदर देर सारे काम भी हमने चालू की हैं मतुरा में भव्यकृष्ण महोच्षव का उच्षव करकर दुनिया भर के यात्री मतुरा में आये यह परंपरा को भारतिये जनता पार्टी में शुरू किया है स्रीकृष्ण जन्वमिल्ट सेत्र के 10 किलोमीटर में तीर्थ स्थान गोशिद करने का काम भारतिये जनता पार्टी की सरकार ने किया है रूंदावन, बर्जाना, गोवर्दन, बल्देव, नंदगाउं, रादाकूंड और गोकूल जैसे धामों को तीर्थ स्थान गोशिद करकर उसकी महत्ता और पवित्रता और दिव्यता को आगे बढ़ाने का काम भारतिये जनता पार्टी की सरकार ने किया है ब्रज तीस विंकार्थ परिशत की हमने स्थापना की है ब्रज परंपराओं की सभी छटाओं सांस्कृतिक परियावण संबंदी भी चिंता यही समिती कर रही है और आने वाले दिनों में विश्व भरका परियतन यहां आए इस प्रकार का हमने आयोजन किया है बाके मिहारी मंदिर की 22 कुंज गलियों और कुष्टन जन्मस्थान के मार्गों का विकास मैं पहले भी आया हूँ आज भी बाके मिहारी की गलियों में जाकर आया हूँ बहुत बड़ा अंतर देखतर मन को बहुत सांति में बाके मिहारी मंदिर की 23 कुंज गलियों को भी विकास कर रहा है लगभग मतुरा गुंदा और निगम शित्र में 70,000 गरों को जिसमें जब से ज्यादा गरीब गर है उनको सुद्ध पीने का पाणी पहुँचाने का काम ये भारतिय चंता पार्टी की सरकारने को मित्रोवzd के उत्तरप्र-देश भी की सरकारने रामायन सरकीट महभारत सरकीट सक्तिपिट सर्कीट आध्यात्म सर्कीट जहिन सर्कीट और सुभी सर्कीट को भी चालू करकर धार्मिक परियतन को पूरे उत्तरपदेश के अंदर बढ़ावा देने का काम किया है मिद्रो मोधी जी की जब सरकार आई तब मोधी जी ने कहा था मेरी सरकार देश के घरोडों घरीबों आदिवासियों और डलीतों की सरकार होगे पिछड़े समाज की सरकार होगे और पुदी सरकार ने साड़े साथ साल में इसको चरितार्थ करकर दिखाया है मैं स्रीफ उत्रप्रदेश की बात करता हूं अखिलेस भाई सुनते हो तो जरा जवाब दे देना कि आपके सासन में और बहन जी के सासन में 20 साल में यह सब क्यूं नहीं हुआ जवाब तो देना आप जिने गैस का चुला प्रियोब कोस्ट पहुंचा कर दूएं से मुख एक गरीव के घर में जब गैस का चुला पहुचता है तो पूरा घर दूएं से मुख धो जाता है बिमार आदमी का तो भला होता है खाना पकाने वाली मा की आँकी ज्योती भी नहीं जाती फिपड़े भी इसके सलामत रहते हैं लगबग कि दो करोड एक सट लाग सोचा लए बना रहे हैं दो करोड एक सट लाग घरे से थे जिसमें सोचा लए नहीं था मित्रों वो परिवार की महिलाओं की स्थिति की याइब कल्पना करते हैं कि इसलिए उत्तरप्देश में सोचा लए को इज़त घर नाम दिया है जिसने महिलाओं का सन्मान बढ़ाने का काम किया है आज आदी के सतर साल के बाद वो मा बहन बेटी सर्मसार होती थी आज भोधी जी ने दो करोड एकसट लाग परिवारों की दस करोड बहनों को भाईयों को आज सोचा लए देकर उनका सन्मान करना के काम किया है मानतरूवतना योधना में 40 लाग लोगों को लाभानवित किया गया है एक करोड 41 लाग गरे से थे जिसमें आजादी के सतर साल के बाद बिजली नहीं थे अब एक कहते हम मुप्त बिजली देंगे अरे भाई अखिले आप तो बिजली ही नहीं दे पाएगे मुप्त की क्या बात करते हो आप जो बिजली नहीं दे पाए वो मुप्त दे सकता है क्या बताओ भी दे सकता है क्या एक करोड 41 लाग घरों को निसुल्ग विध्यूत दे लाक अस्सी हजार रहडी पट्री वाले भाइयों को मोदी जीने लौन देकर उनके जिवन को कोरोना काल में पट्री पर चड़ाने का काम किया है। प्रजानमंत्री स्रमयोगी मांधन छे लाग से ज्यादा लोगों को दिया गया और उत्तपदेश में जब कोरोना आया तब आप मान कर चलिएगा कि सब को डर था कि उत्तपदेश के अंदर ज्यादा तरह अबादी घरीबी के विखा के नीचे किसी की रेड़ी पट्री बंद हो जाएगी किसी की ओटो बंद हो जाएगी किसी का कल कर खाने छोटे छोटे बंद हो जाएंगे यह लोग खाएंगे क्या कोई बचत तो होती नहीं दिन का कमाकर साम को खाते हैं क्या होगा मूदी जी ने सोला करोड लोगों को दो साल से मुप देश में चले जाए देश में 80 करोड और उत्त्य प्रदेश में 15 करोड लोगों को घरीब लोगों को खाने का अन नरेंद्र मोधी जी ने पहुंचा है मित्रों मैं मानता हूं कि भारतिय जन्ता पार्टी की सबसे बड़ी उपलब्दी है और इसका असिर्वाद भारतिय जन् कुंदावन और मधूरा की जन्ता के सरपर है कि सरकार तो आपने बनाई आप सरकार न बनाते तो एक कैसे होता प्रदान मंत्री आवास योदना गरीबों के पास घर नहीं था अखिलेश बाबू सुन लेना गरीबों की बात करते रहे आप घर नहीं थे गरीबों के लिए 42 30,000,000 लोगों को उत्रपदेश में घर देने का काम नरेंद्र मोधी सरकार ने किया है योगी आदित्यनाद ने इसको नीचे तक पहुचा है दो करोर चौफन लाग किसानों को हर साल 6,000 रूपया 37,000 करोर रूपया हमने सीधा इसके बैंक अकाउंट में पहुचा है अखिलेश स्युपाल की जोड़ी सुन ले कोई बीचोलिया नहीं है पैसे अब सीधे बैंक अकाउंट के अंदर जाते हैं और लगबग लगबग 15 करोड लोगों को प्रधान मंत्री आयूस्यमान भारत योद्ना का कार्ड देकर 15 करोड लोगों को 5,000 लाग तक की सारी स्वास्त की सुविदाये फ्री आप कॉस्ट करने का काम भारतिये जनता पार्टी की सरकार ने किये एक करोड चासट लाग किसान क्रेडिट कार दिये मैं गन्ना के एक शेत्र में आया हूँ पस्ति में उत्तर पदेश में हूँ अखिलेश बाबु गन्ने की भी बात करते हैं बहिया अखिलेश आपके राज में रेकोर्ड लेकर रहाओ जनता के सामने कितना पेमेंट हुआ था ये बुआ बदुजाद उन्नों के राज में पद पन हजार करोर का पेमेंट हुआ था कितना हुआ था जोर से बोलो भई भारतिय जन्ता पार्टी ने एक लाग अर्तालीस ज़ार करोग भुव्याटापे एब हुआ बती जाके राज में 42 गन्ना मिले थी 21 करकर गए 21 बंद कर दे न उसमें गबन भी हुआ CBI इंक्वाइरी चल रही है हमारे राज में एक भी नई बंद हुई और 20 की समता विस्तरण का काम योगी आदित्य नहात में किया है यह गन्ने की बात करते हैं मोदी जी ने इथेनोल खरीद कर गन्ना किसान को मदबूत किया रो सुगर पर एक इंपोर्ट की ड्यूटी डालकर सुगर के दाम चीनी के दाम बैलेंस करकर किसान को अच्छा गन्ने का डाम बलेंस किया है और मित्रो लॉकडाउन के अंदर भी यह मिले बन नहीं यह मिले चलती ही रही और घेर सारे उसके कारीगरों को और गन्ना किसानों को अपना भुकतान समय पर मिलता रहे मित्रो प्रदेश एक ही प्रदेश ऐसा है उत्राखन बनने के बाद भी जहां सबसे ज्यादा संत महंत बीराजवान होते हैं चाहे चित्रकुठ हो चाहे कासी हो चाहे भुंदा वन हो ग्या और सारे संत मह हजली लगा रहेता है क्यों लगा रहेता है ऍभी क्योंहक्त ही तो've है जहां से हमारी संस्कूर्टी पन्पि महाभारत रामायन ये सभी इसी भूमी पर गुए धेर सारे धेर सारे अपने स्रद्धा के अंद्रों का जिर्णोधार नहीं नुद्दा थे मित्र आप मुझे बताओ मोदी जी की सरकार नहोती तो राम जनुल का मंदिर संभव था क्या बाबा विसोनात का औरड़ बनता क्या विंद्धेव आसिन का पूर्ण निर्मान होथा क्या भारती जन्ता पार्टी की सरकार है जिसने वत्पन की चिंता करे बगर समाज के स्रद्धा केंद्रों को फिर देदी पेमान करने का काम किया है। मित्वो आपने दूसरी बार मोदी जी को वौट दिया ? पूर्ण मभवत की सरकार बनाई ? हमें हमेसा कहते थी अकीलेज हमेसा कहते थी कि मंदिर वही बनाएंगे मगर तीथी नहीं बताएंगे अकिले जी भूमी पूजन हो गया है आपको निमंटरन है आप भी आ जाना जब दजाज चाहिए मितो सत्तर साल से बारत्य जनता पार्टी मांग करती थी कि कस्मीर के अंदर दारा 370 उखार कर फैक देनी चाहिए यह पुरा का पुरा कस्मीर यह भारत का है कस्मीर भारत का अभीन अंग है पुरा देश इसके साथ सहमत था मगर धारा 370 को वाट बेंक की लालच में कोई छूटा नहीं था आपने दूसरी बार सरकार बनाई और 5 अगस्त 2019 को नरेंदर मोदी जी ने धारा 370 को उखार कर फैक और जो कहते थे संसत में मेरे सामने खड़े रहकर कहते थे खून की नद्या बन जाएगी कंकर भी डालना नहीं गा पत्थर छोड़ो कंकर भी नहीं डाला और आज वो कस्मीर भारत माटा का मुकुट मनी देश का भुन हिस्सा होकर गवरों के साथ भारत के नक्षे का हिस्सा होकर मित्रों पहले देश की सुरक्सा को एक कॉंग्रेस सपा बसपा सभी लोग ताक पर रखते थे एक समाजवादी पार्टी के निता ने कह दिया बॉर्डर पर फैंसिंग की क्या जरूरत है खोल दो सहमत हो भई आप सहमत हो अरे परिंदा भी प्यान नहीं मार सकता का है को चि जमाना था कि आए दिन वहां से आलिया मालिया जमालिया आते थे हमारे जवानों के सर काट कर ले जाते थे और पैरों से रौंद कर अपमानीत करते हैं मोदी जी की सरकार बनी पुरी पर हमला किया पुल्वामा पर हमला किया दसी दिनों में पहले सर्जीकल स्ट्राइक और एश्ट्राइक करकर पाकिस्तान के घर में घुजकर आतांकवादियों का सफाया करने का काम प्रजार्मन की नर्यल होगी है इस भारतिया जनता पाटी ही देश की सुरक्षा को सर्वोच प्राजवित्ता देती है और यह देनी भी चाहिए उत्तरप्रदेश देशता बड़ा सुबा आद सिमाय उत्तरप्रदेश की भी नेपाल से सटी हुए इस्तिमांत राजे यहां पर भी सुरक्षा बनी रहनी चाहिए यहां पर प्रसासन कानून और विवस्ता ठीक रहनी चाहिए और मैं कह सकता हूं मित्रो हमने सपा को भी दिखा है बसपा को भी देखा है राहुल बाबा की कॉंग्रेस पाटी को भी देखा है यह कोई रख सक कास्मीर को समाल सकते हैं कि एक केवल और केवल नरेन रमोधी के नित्व में भारतिय जनता पार्टी ही कर सकती है मित्रों और को भी नहीं लोगा कि आप सब्सक्राइक करना पड़ेगा आप ये आप भ्यक्ति को चुनना चाहते हों या उत्तरप्रदेश और देश को चुनना चाहते हूं या उत्तरप्रदेश और देश को चुनना है तो भारती जनता पार्टी के अलावे इसको कोई शुरक्सित नहीं रख सकता मित्रो अता मेरा निवेदन है कि हर बार की तरह 2014, 2017 और 2019 की तरह मैं करबद निवेदन करने आया हूँ कि हमारी जोली कमल के भूलों से भर दीजिये और ये बांके विहारी की भूमी पर ये मदुरा की भूमी पर पवित्र भूमी पर खडारे कर कहता हूँ हमारा वादा है कि उत्तर देश को सुरक्सित भी रखेंगे, सलामत भी रखेंगे, विक्सित भी बनाएंगे और देश में नंबर वन बनाएंगे, आप सभी लोग इतनी देव से बैठे हैं और मुझे सांती से सुना, हमारे सभी प्रत्यासियों को असिरवाद भी दिया इसलिए अंत में करबद होकर आपका धन्यवाद करकर मेरी वाद को भिराम देता हूँ बन बनाएंगे